ओम स्रीगनीश चाहिनमा दोश्तो एश्टू समधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोश्तो आज एकीस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 10 अक्टूबर गुरुवार की रासी फल के बारे में कि यह दिन में इस रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज धन अचल संपत्ती इत्यादी को लेकर भी इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में उन्नती के अच्छे अवसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं दोस्तो इस समय आप निवेस का भी नजरिया अपना सकते हैं और निवेस कर आर्थिक इस्तिती को और भी मजबूत बनाने में आप सफल हो सकते हैं दोस्तो साति सात अपने माता पिता के साथ संबंदों को और भी सुदारने का प्रियास करें इससे ना केवल आपको भागय का साथ मिलेगा और आपके जीवन में तरक्की भी आएगी करियर उचाईयों पर जाने की आज संभावना दिखाई दे रही हैं यदि आप नौकरी बदनना चाहें तो उसमें भी आपको आज सफलता प्राप्त हो सकती हैं दोस्तो साति सात आज आपको आपके मित्रों का शैयोग प्राप्त होगा जो आपको शकारातमक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत साहित करेंगी आपको अपने कारे छित्र में कई कारों के लिए आज अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तो आज का समय आर्थिक दरश्टी कोंड से आपके लिए बहुती अच्छा समय हैं क्योंकि इस दोरान आप कोई नया वाहन भी खरीद सकते हैं दोस्तो साती सात आज आप किसी पार्टी में भी सामिल हो सकते हैं अत्वा परिवार और मित्रों के साथ कहीं डिनर या लेंच पर जाने का भी आप प्लान बना सकते हैं कला के छेत्र से जुड़े लोगों के लिए भी समय आज का काफी अच्छा रहेगा जो लोग आध्यात्मिक के छेत्र में लगे हैं उन्हें भी आज अच्छे पढ़नामों की प्राप्ति होगी जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा साथ साथ इस समय आप अपने काम में महारत हासिल करेंगे और आपके वरिष्ट अधिकारियों दुआरा भी आपके कारों को सरहारा जाएगा आपके करियर में तरक्की होगी और यदि आप मन से महनत करते हैं तो सफलता पाने से और पदोनती से आपको कोई नहीं रोक सकता दोस्तो अब बात कर लेते हैं अज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो इस दोरान कुछ लोगों का अपने ससुराल पक्ष के लोगों से जगड़ा हो सकता है अथवा आपके जीवन साती दोरा अपने माईके का पक्ष लेने के कारण आप दोनों के बीच दोस्तो आपके विपरीत हो सकती है इसलिए दोस्तो तैयार हो जाईए और संभवनाओं को सच में तबदील करने के लिए क्योंकि अभी का समय आपके लिए मेहनत करने का समय है इसलिए आप जम कर पसीना बाहें अपनी जिम्मेदारियों के मूल को समझने में आपको परेशानी हो सकती है इसके लिए आपको अपने परिवार के किसी अनुभव व्यक्ति से सला लेने की आवशक्ता प कर सकते हैं परिवार के सदस्यों के साथ आज अनबन भी हो सकती हैं सकारत्मक सोच वे आत्म विश्वास कारों में आज आपको सफलता दिलाएगा या दोस्तों आपके लिए आज आवश्चक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समय लें और सोच सम समस्याओं का हल निकाले और समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त संसादनों को जुटाएं परिवारिक जीवन में आज चिंताओं के वरद्दी हो सकती हैं लेकिन यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याओं धीरे धीरे काबू में आ जाएंगी दोस्तों बा आख कान खुले रखने की जो एविवायत हैं तो प्रेम विवाके आज उनके लिए योग बनेंगे प्रियतम से आज आप अपने दिल की बात साजह कर सकते हैं दोस्तो प्रेम संबंद आज अच्छे हो सकते हैं मन के अनुकूल प्रेमी प्रेमी का मिलने की भी आज संभावना पाई जाती है यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो उससे अपने मन की बात भी आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आप दोनों में काफी उत्सा देखने को आज मिल सकता है एक दूसरे के प्रती सानभूती आज हो सकती हैं तथा कामकाज को लेकर भी अपनी बातों को आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तों आप अपने प्रेम जीवन में आज आगे बढ़ेंगे और आपके प्रेम जीवन में शांती, सदबाब, रोमांस आदी का आज समावेस होगा दोस्तों आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती उत्तम दिन रहने व दोस्तो कारेच छेत्र में आज वातावरन आपके अनुकूल रहेगा और शेय करिमियों का आज आपको भरपूर शेयोग प्राप्त होगा जिससे सभी कार्रे बहुती आसानी से पूरे होंगे दोस्तो आपको अपने करियर और बिजिनिस में आज अच्छी सफलता प्राप्त ह होगी आप अपनी सफलता के आज जंडेगार देंगे या दोस्तो आर्थिक रूप से भी आज उन्नती के अच्छे अफसर आपके सामने आएंगे और उसके फलसरूप आज आप अच्छा धनलाब प्राप्त करने में भी सफल हो सकेंगे या दोस्तो भार की कंपनियों से भी आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना हैं साती सात विध्यार्तियों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला हैं कोट कचैरी से जुड़े लोग भी आज कुछ नई योजनाएं बनाएंगे जिनमें उनको अवस्चे ही सफलता प्राप्त होगी नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला हैं दोस्तो बात करते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज आपकी स्वास्थ में कुछ हद तक सुधार आएगा यदि आप किसी बीमारी से ग्रस्त हैं तो इस दौरान बीमारी से छुटकारा मिल सकता है आपकी उस बीमारी में सुधार आ सकता है जिससे आपकी परिशानियां कुछ हद तक कम हो सकती हैं दोस्तो साती सात अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर ल हल्दी से सुवास्तिक बनाकर भगवान श्रीहरी विश्णु जी का इसमनर करते हुए किसी भी गाय को खिला दे और मनी मन अपनी मनों काम नहीं मांगें या दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान श्रीहरी विश्णो जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो के प्राप्टी होंगी और आपके सभी कार रहें भगवान श्रीहरी विश्णो जी के आसिरवाद से बहुत यासानी से बनने लगेंगे दोस्तो भगवान श्रीहरी विश्णो जी का आसिरवाद आपको प्राप्त हो सच्च दिल से कमेंट स्बोक्स में जैसरी हरी विश्णों वश्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद